सातियों स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल टेगनेट डीसी में दोस्तों आज हम देखेंगे बारा वोल की जो लाइट आइसी होती है उसमें इस टैप का फोल्ट भी हो सकता है जो हमारे पास आए हैं उनका एक MI8 के हैंट्षैट है जिसमें की लाइट नहीं बन रहा उन्होंने उसका सब कुछ चेंज कर दिया इस लाइट आइसी है आपका बूस्ट कोईल है डायोड है यहां तक कि उन्होंने आइसी की जो पैड वैलू है वो भी ले लिया है फिर भी उनका लाइट रिपेर नहीं हुआ है तो यह जो आए है हमारे पास बहुपाल से तो इनका यह फोन है तो देखेंगे कि इस फोन में ऐसी क्या समस्या है कि यह फोन रिपेर नहीं हो रहा इसमें लाइट नहीं आ रहा तो आपके पास भी लाइट समंदित कोई फोल्ट है तो आप इस वीडियो को एंड तक रहे जैसे हमारे ल२ाइट के विश क्ल होता है हुश करन जैंज कर चुके हैं उसके बाद डायोट रहे हो और यहाँ पर इनका पास इक भोनी उन्हें से सबी लाइन को चेक कर लिया पर उनको लाइट नहीं बनाया है इस पज़न में आपका ग्राफिक्स आ रहा है यह बाकि बोर्ड भी आपका लगभक फ्रैस है ज्यादा वॉर्ड आपका कहीं से छिड़ा हुआ नहीं है कि वर लाइट सेक्षणं के लिए कहीं पर भी बोर डे आता सेक्सिन गो कैसे सेक्सिन को कैसे चेक करना है, तो आप हमारा online class Bitcoin कर सकते हैं. Online class हमारे start होने वाला है, पंदरा July से, 15 July से स्टार्ट होने वाला है, उसको join करके भी आप बह्तर sentences इसे वह स्छी सेख्ख़ोomer, उसका पीश है, फीस है कर लेते हैं ऑनारा किया समस्य है तो यहां पर सबसे से ना मीटर कोन कर लेते हैं क्या राएं है मेटर मोड़सिे कर दिया है और सबसे पहले हमारा जो काम होता है सबसे हम रीडिंग लेंगे यहां का जितने भी हमारे light के लिए जितनी भी lines आती है आप लोग जानती है light के लिए हमारे एक anode होता है cathode 1, cathode 2 और हमारा PWM होता है तो हम सभी लाइनों का reading लेंगे कि सभी लाइनों का reading ओक है कि नी हम starting यहीं से करेंगे तो पहले हम एक बार diagram की तारब जाते हैं और diagram चные真ги यहां पर light section इसका हमने खोल के रखा है अब देखेंगे light section यह बारे में तो यहां पर देखेंगे light section हमारा यह है light section में अगर आप देखते हैं तो इसमें आपके number one यह हमारा light ic है light ic हमारा यह रहा जहां से display section के लिए 4 point जाते हैं जहां से कि देखेंगे इसका पिन नमबर वन पिन नमबर वन कर हमारा एनोड लाइन आया है उसके बाद इसका की बन की तू मतलब कैफोड बन और कैफोड टू इसके पिन नमबर आया है आपका पिन नमबर त्री और फॉर पर, और इसके बाद आपका चार, पांच, छे, साफ, आठ नो, और नौ पिल पर आए है, पी ड़ू एम, पी ड़ू एम, नौ पिल पर आया है, चिके? और इसके बाद देखेंगे, यहाँ पर जो लाइट ऐसी है, वो आपकी बारा बॉल की लाइट ऐस यह में उत्यास आई लापगा स purity मिलना चाहिए यहां पर हमारी जे लाइट आई अंगर हमारी होती च्छ लेक्षीन, जलिए वे थो मतलब कि हमारा जियर है वह हमारा क्यातोर क क्यातोर की लाइन पर क्या सकते है कि ग्राउंड आता है, पर जितनी भी बॉल वाली आईसी होती है इनका कैथोर लाइन पर घ्र हमेरे सा 15 आता है तो हम देखेंगे कि यहां पर हमारा घ्र 15 है कि नहीं तो यहां पर हम चेक कर लेंगे चेक करेंगे पिन नमबर फर्स्ट पर हमारा एनोट का लाइन है और पिन नमबर थर्ड़ फूर्थ पर क्यातोर का लाइन है तो एक बार रीडिंग लेते हैं प्रेर प्रोग्राउंड कर देते हैं और बलेक से चेक करेंगे यहां पर जो एनोट का लाइन है यहां पर अभी देखो बैटी लगा हुआ है इसलिए इसा हो गया है बैटी को निकाल देते हैं जब आप बैटी लगा होगा और आप कोई भी लाइन चेक करेंगे वोल्टेज के लाइन तो आपको आपको आपर जीरो जीरो बलब बीप का साउंड यह आपको आएगा तो यहां पर बैटी लगा हुआ था इसलिए मिश्टिक हो गया एक बाद चेक करते हैं द्वारा से यहां पर चेक किया है देखो यहां पर डिवाएन पर लगव का 500 आरहा है यह कौण सा साउं जीरोत को आपको आपको यह लाइन Nc है इसके बाद हमारा यहां पतने सकते हैं क्याथोर की लाइन पर रीडिंग हमारा 600 आ रहा है मतलब की यह भी लगए ठीक है यह पाथ टू है तो कैटर टू में हम नहीं जाना है केटर टू तो यह जागर लाइट जैसे मालो कर यह लाइन हो यह लाइट आई सी से लेकर और हमारी डिस्प्रेय के जैक तक जो कि इसकी पिन नम्बर नौ पर आया है अगर वहां तक यह रेडिंग नहीं आएगा तो समझ से ऐसा आता है हमारे फोन में जब आप फोन को ओन करेंगे वन ट कि वांच टू त्री फोर फाइफ 6 शेवन एट नाइन ठीक है यह अपके दस्में नम्बर पिन पर है एक बादेख लेते हैं डागराम में यह अता सिंट था कि नहीं क्योंकि हमको साइध खेल रहा है कि यह पिन नम्बर नौ पर था कि नम्बर दसका देख लेते हैं हमारा का तो यहां पर भी रीडिंग आपका ओकी आ रहा है यहां से गिल देंगे वन टू थी फॉर फाइफ सेक्स सेवन एट नाइन टें तो मतलब पिन नम्ह दस का भी रीडिंग होकिए है इसका मतलब है कि जतना भी हमारा लाइट आईशी से डिस्प्रे के जैक के लिए लाइन आता है वह सब लाइन लेका रीडिंग होकिए फिर भी हमारे फ़न में एक्ट्र प्रॉल्म क्या है तो हम देखेंगे एक बार इसको वोल्टी मिल रहा है कि नहीं तो हम लोग जानते हैं कि एनोड की लाइन पर हमको वोल तो अब हमने इसका बोल्टे चेक करना पड़ेगा कि हमने इस जियारि हमारा ओके है घर ह्मरुरा कोई समस्थ्य नहीं है यह कि मद्टल के समस्मुंट्र रिखें से लना परने ने यह ब्रहाटम लग्बोर्टे करने के लिए कर लें तोम रोब्यागर्टे नहीं नहीं इत Д मतलब की बैटरी लगवक का चारज है और यहां पडर रीच एक बार तो हुआ हुआ कि आर्हां चीक करेंगे आउ यहां पार चेक हैं तो मतलब हारे बुस्ट कॉइल पर इस साइड भी वोल्टिजень हमारा अरहा है थे पॉञट arrivs City और से शकश कर में तो यहां मतलब कि यह का कॉल यह क्लिए है क्लिर क्या है इस वाद देखेंगे हमारा डायोड डायोड पर अर्पलेज क्या रहा है है ईस से ल fotograf के लिए और हम यह करेंगे स्थी तो कर देखते हैं यहां पर और हांड की या टेश्ट के बाद को आपको च्राइब कूल टेस्टिंग इसलिए कि किस लाइन ले शॉटिंग तो नहीं हे यहां तो देखिगे तो बॉल्टे हाज़ाएंक颇क मतलब कि यहां पर बंद पर क्या वोल्टे बनता है यहां पर देखेंगे तो यहां पर यह दोनों ची चेंज हो चुका इसी भी चेंज हुआ है आई जीए हमको एक बार निकाल के देखना होगा और उसके अंदर जितनी भी लाइन आती है सब का जियात रहना होगा क्योंकि यहां पर यह पूरा सर्कृट चेंज हुआ है फिर भी लाइट नहीं आया और फोल्डर भी ठीक है फोल्डर भी फोल्डर भी चेक कर चुके फोल् लेंगे तो लाइट आशक्व निकाल लेते हैं पहले हम एक बार इस लाइट आजई का देख लेते हैं लोज पांट देखो कोई भी आशी निकालने पहले आप उसका नोच पॉइंट देखने नोच पॉइंट आपके लिए बहुत ज्ञादे इंपरेंट होता है तो यहां से आप निकाल लेंगे नोज़ पॉइंट देखको इस IC को नोज़ पॉइंट इस साइट है तो हम एक बार इस IC को निकाल लेते हैं यहां पर हमने हीट लिया है अपना SMD में 250-350 लिया है आप भी अपने साब से ले सकते हैं जिस प्रकास से आपका SMD कमपटेवल है आप उसे साब से हीट लेंगे तो कि इसके जश्ट नीचे CPU है तो CPU को भी हीट लग सकता है इसलिए आपको यहां पर बहुत ही साब दरी से काम करना होगा यहां पर यह हमारा IC निकल गया है और चीक है इसका नोज़ पॉइंट यहां पर है तो हमारा IC को यहां पर रख देते हैं यहां पर यह हमारा IC अब हमको एक बार इनके सभी बॉलों का रिटिंग लेना होगा क्योंकि जैसे हमारे बाला बॉल के IC को काम करने के लिए इसको हमें इन भी चाहिए इसके अंदर आपकी और कौन-कौन सा लाइन काम करता जिससे की मारा लाइट भूस्ट होता है क्योंकि सब कुछ इनके निकात लाइट आना चाहिए पर लाइट निया तो देखते हैं कि प्रॉल्म कहां से निकलता है तो एक बार हम बोर नियुक तरफ जाएंगी इसका बोनियु स्केमेटिक है यहां पर तो यहां पर आगर आप देखेंगे तो हम यह सभी लाइंट चेक कर चुके हैं यह सभी कोई सबस्या नहीं आपका और यहां देखेंगे आप यहां पर तो यह आपकी 12 वलकाइस है यह आपका 12 वलकाइस ही है इस IC को काम करने के लिए प्यक्रेश पावर जो कि इसको मिल रहा है वह हम चेक कर चुके हैं इसके बाद हमारा यह सभी इसके आउटपुट हैं और इस IC को अन होने के लिए इन चाहिए तो देखो दोस्तों इसके अंदर कोई भी IC मरी कैसे काम करते हैं इसको चाहिए इनपुट दूसरा इन और तीसरा आउटपुट आउटपुट मतलब हो गया कि आपका बूश्ट बोल्टेज वाली लाइन तो हमने इनपुट चेक के इनपुट हमारा व्यूच पर का वोल्टेज के अंदर इन हो रहा है दूसरा इन भी चेक करेंगे इन की सीखी लाइन हमारा कहा है और यह सीधा का आया हुआ है इसक तो इसकी बाद इसक़रीडिंग चेक करेंगे और इसके बाद यहां पर आपके इन दो क्युक्या इनको बेलता है इनको मिलता है तो अब हमें यहां पर इनका जीर लेना पड़ेगा तो यहां देखेंगे हमको जीर लेना है इसकी पिन नमबर वन का और पिन नमबर ये दो का में हमकें निद्म का की तो यहां पर हम सवी का जिर ले लेते हैं तो खार्ट करते हैं तो यहां से हम ठोड़ा द्रम कर लेते हैं कर दो जोँम क्या है अब आप इसका जियर लेंगे यहां पर लेंगे जीयर ठीक है तो एक बार ग्राउंड करते हैं यहां पर हमना रेड़ प्रप को ग्राउंड के है रेड़ प्रप हमने और चेक करेंगे भी लेक्षी तो यहां पर हमारा आता है इन हमारा जो यह बॉल है इस बॉल पर हमारा एन आ रहा है मतलब कि एन का लाइन का भी रीडिंग पांसो प्रस नहां चाहिए तो यहां भी रेडिंग के लिए रेडिंग में कोई भी समस्थे हैं अपन नहीं है इसके बाद हम चेक करेंगे टेटा क्लॉक का लाइन तो डेटा का लाइन यहां पर है हमारा यह भी ओके है और क्लॉक का लाइन यह भी ओके है मतलब कि लगभग आपका रेडिंग सभी का ओके है मतलब कि जो भी लाइन जहां से भी आ रहा है वो केलियर है लाइन में क्योई भी लाइन में कोई स्वार्टिंग नहीं है पहले हम च क्लोन का होता है तो ये भी एक उच्फ चेक लेंगा इसका वालूgrass बढ़ा होता है पसका हम लागा होता है यहां में इसका इसका किज आ है मतलब कि रीडिंग भी लगो इसका अभी इसका रीडिंग बढ़ रहा है ठीक है वोट साइथ थोड़ा सा हीथ होगा इसलिए लग कि आप कह सकते हैं रीडिंग में आपका ओक्षी माना जाएगा अगर्ण है ड्सका अगया सवक्लो मतलब की है अगया इस यहां पर सब्सक्राइब होटाइक साइट तो यह हमारा एक सेट शब लाइँ है मतलब कि एक किलियर है कि हमारा जो इयन का लाइन नहीं है उसका बींट नहीं है तो वह दू चेंज कर लिए है और एक कंप्लीट चालू हैंट चेप लगा कर देख लिए सेट में नहीं हुआ है तो हम एक बार data clock की line को चेक करेंगे कि कहीं दोनों लाइन शॉट तो नहीं हो गया कभी कभी जैसे आपने देखा है कि MI8A के अंदर जब आपका network नहीं आता है तो 4G IC में data clock की line भी शॉट हो जाती है तो भी हम एक बार देख लेंगे आपस में इनका आपात में रीटिंग ले लेंगे यह दोनों लाइन यहां आती है एक data clock एक बार हम देखेंगे राइट मोड में लाइस्ट हमारे पार उप्सिन यही है बाकी दो सब कुछ के लिएर इसके अंदर रीडिंग सबका ओके है एक मेंट तो आप यहां देख सकते हैं देखो आप यहां देख सकते हैं इसमें data clock के लाइन मतलब कि इसके अंदर data clock के लाइन दोनों आपात में सब्सक्राइब है इसके अंदर रीडिंग चेक किया है दोनों का रीडिंग चेक किया अलालग जो कि सभाव हपस में लेडिंग लिया है क्योंकि हम लोग जानते हैं तो यहां पर हमको यहां पर आपके बीप आ रहा हória है इसका मतलब हो गया यही लाइन सोट है हमारी तो देख लेकिए थे इंक पड़ आल्क राम के अंदर यहाँ पर आपकी यहाँ लाइन है, जो कि यहां से आ रही है, इसके अलाबा हम देखे में आगे, तो यहां पर डेटा क्लोग की लाइन आपकी दोनों CPU से आते हैं, यहां की लाइन दोनों ही CPU से आते हैं, और इनलग काम करने के लिए 1.8 बॉलते है पुलप, इनको पुलप 1. 1.8-1.8 volt मिलता है. तो हम लोग को क्या करना है? या तो हमको इसके लिए समर्स करना होगा, वह समस्कु को निकालना होगा, तभी इसका sorting आर्ष रखता है क्योंकि इस in line-o में sort in line pack का मिलने का हत्रब है कि cps a line के लिए रहे या तो कोई भी लाइन के थुरू यह सॉट हो गया होगा नहीं तो हम इस लाइन के अंदर वन पॉइंट वोल्टे इंजट करके देख सकते हैं 1.8 वोल्टे इंजट करेंगे और जहां भी इसका एक्षल शॉटिंग होगा तो policy यहां वह पॉइंट वोल्टे इसमें देदें तो statue मसिन में वन उपउंट व्ल्डेश कर दिया है की और हम कि इस लाइन में वोल्टे देंगे आप दिश्यमिन सेट के हमने 1.8 बॉल्टेज और आपका आदा एंपियर या एक एंपियर ले सकते हैं तो हम यहां पर सबसे पहले आदा एंपियर लेंगे और चेक करेंगे यहां पर तो कुछ नहीं है यहां पर दे दिया है यहां पर कोई भी गरम नहीं हो रहा है अब एक बार रीडिंग चेक कर लेते हैं तो अब दे सकते हैं आप इसमें कि अभी इनमें सौर्टिंग नहीं है तो जैसे हमें ने इन लाइनों के अंदर 1.8 बोल्टे और एक एंपिय इंजट किया है आदा एंपिय लिया पहले हमने आदा एंपिय दिया तो यहां पर हलकासा एक दो मिली करेंट का कंजिशन किया ओटोमेटिक और फिर ओटोमेटिक जीरो हो गया है। मतलब कि हमारा कहींन काहीं मानर शोर्टिंग था जो शॉल्टिंग किसी वजह सकता है मोश् लबजर हो सकता है तो मतलब यहां पर मेरे बीए शॉल्टिंग हट गया है तो एक बार बातिनिक को लगा देखें फीजवी चेक करेंगे समस्च्चा, कि देखला स्वाल होता है कि नहीं है तो अभी हमारा यसी जो हमने निकाला है और उसाइसी का बॉल तो खराब नहीं हुआ है तो हम इसको एसी लगा देंगे से एक बार हमें इस IC को नोच पॉंट देखना होगा क्योंकि नोच पॉंट आपका यहां पर नहीं दिख रहा है विदाव नोच पॉंट नहीं लगा सकते इस IC को हूँ तुम देखेंगे IC को नोच पॉंट देखो यह रहा है इस साइट है आपका वह में से लगा देखें तुड़ा हीट कर लेते हैं पहले अब हीट लेनेंगे 350 और एक बार साइट को बठाएंगे तो यहां पर आपको हीट लेना है इसके जाशनीचे सीप्यू आपको ध्यान देना है कि आपको हीट बहुत ही बिल्कुल परफेक्ट तरह की से लगाना होगा हमारे आइसी लग चुका है हमारे आइसी लग चुका है थोड़ा बोर्ट को ठंडा करेंगे और उसके बाद चेक करेंगे कि अभी जो हमारा प्रॉल्म स्वाल हुआ है कि नहीं तो यहां पर देखा आपने डिटक लोक का लाइन सौट होने से भी यह समस्या आपके फोन में भी आ सकता है तो यहां पर हम चेक करते हैं चेके बोर्ट को फिट करेंगे और यहां पर देखेंगे पीछे इसका सीप्यू का टाइप का सीड निकला हुआ है और यहां पर हम इसे पैक करते हैं यह ठंडा हो गया बोर्ट हम चेक करेंगे कि अभी हमारे फोन में लाइट आता है कि नहीं तो यहां पर हम पावर की प्रेस करते हैं और आपको दिखाते हैं माइक्रोस्कोप में तो देखो हमारे फोन के अंदर लाइट आ गया है